हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे कि कैसे चीज़ों को याद करना है, कैसे इसको मेमोराइज करना है। कि बहुत सारे कंप्लेंट्स हैं कि जब हम पढ़ते हैं तो नेक्स्ट डे भूल जाते हैं, ठीक है। तो क्या ट्रिक्स है, एक इंपॉर्टेंट ट्रिक्स मैं आपको बताने वाली हूँ जिसे आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट थिंग याद रखिए कि अभी जो है ऑनलाइन लेक्चर्स चालू हैं, सब लोग जो है, अ, मोबाइल पे ही स्टडी करते हैं, तो सबकी आंखें दुखती हैं, ठीक है। तो उसको क्या करना है कि आप डेली आंखों को वॉश करना है और उसका तरीका है मुंह में पानी भर के आंखों को धोना है। ये आप डेली कीजिए, इसको नेत्र स्नान बोलते हैं, विच इज़ वेरी गुड, ठीक है। इससे आंखें बहुत अच्छी रहेंगी और आपका, अ, पेन नहीं होगा आंखों में एंड डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा फील होगा, ठीक है। चलो ये तो हो गया वॉश योर आईज के बारे में एक छोटा सा इंपॉर्टेंट मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया। अभी हम देखेंगे कि कैसे याद करना है। तो the first very important point is link it. अभी इसका मतलब क्या है, अभी आप इमेज देखेंगे, यहाँ पे देखो मम्मी क्या कर रही है, बच्चे को डांट रही है कि पढ़ो, फोर्स कर रही है पढ़ो, बराबर है। यहाँ पे हम फॉर्मूला को लिंक करेंगे, ठीक है। माँ ने फोर्स किया पढ़ो, तो मतलब एफ इज इक्वल टू माँ, आ गया फॉर्मूला यहाँ पे। अभी तुम लोग को कभी नहीं भूलेगा क्योंकि इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चे भी भूल जाते हैं कि फोर्स का फॉर्मूला क्या है। तो याद रखो माँ ने फोर्स किया है पढ़ाई करने के लिए, तो F is equal to M A, that is mass into acceleration. ऐसे बहुत छोटे छोटे ट्रिक्स हम लोग बता सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर नेक्स्ट वाला देखते हैं, Q is equal to I T, ये किसी को जल्दी याद नहीं होता है। Q charge, I current, T time, इसको ऐसे याद रखो। आजकल कौन ज़्यादा क्वालिफाइड है और ज़्यादा पेमेंट कमाता है? आईटी प्रोफेशनल्स। तो Q is equal to I T, qualification I T, ऐसे भी याद कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये power is equal to work upon time है, ये भी फॉर्मूला बच्चों को याद नहीं होता है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, कौन ज़्यादा काम करवाता है स्कूल में? पीटी टीचर। तो PT is equal to work, right. So PT is equal to work हो गया, मतलब यहाँ से मिल गया फॉर्मूला। तो इसको बोलते हैं लिंक करना। तो चीज़ों को आप लिंक कर सकते हो। Sleep on it second method है। इसका मतलब क्या होता है, जैसे आपने पढ़ाई की दिन भर, ठीक है, रात को जब आप सोने जाते हो तो म्यूज़िक मत सुनो, सॉन्ग्स मत सुनो, बिकॉज जब आप सोने जाते हो तो आप क्या करो, आपने दिन भर में जो भी पढ़ाई की है उसको आप रिकलेक्ट करो, ठीक है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिफिकली रीज़न है कि जब रात को जो है हमारा सबकॉन्शियस माइंड ऑन होता है, एक्टिव होता है, इसलिए हमें सपने आते हैं, ठीक है। तो उस सबकॉन्शियस माइंड में अगर आपके फॉर्मूले और लेसन्स चले गए तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो याद रखिए कि रात को सोने के टाइम पे आप प्लीज़ रिपीट करो आपने दिन भर में क्या पढ़ाई की है, ठीक है। अच्छा, अब देखते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रैक्टिस मेथड क्या होता है। जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं तो आप जो भी फॉर्मूले लिख रहे हैं उसको स्टिक नोट बना दो, या तो फॉर्मूले का लिस्ट बना करके जहाँ पे भी आप स्टडी करते हो वहाँ पे लगा दो।
इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप कंटिन्यूसली उस फॉर्मूले को देख रहे हो और डिफरेंट मेथड्स हो रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव practice मेथड हो रहे हैं, जो इंटरेस्टिंग भी होगा, बोर भी नहीं होगा और आप पढ़ भी लोगे, right. Then you can try for talk to yourself. क्या होता है ना, कभी-कभी कोई आंसर्स बाय हार्ट करो याद ही नहीं होता है। आप मिरर के सामने खड़े हो जाओ और आप अपने आप से बातें करो, वो आंसर्स को आप रिपीट करो, डेफिनेटली याद हो जाएगा, ठीक है। आप ट्राई करके देखना। तो हम यूज़ करेंगे mnemonics method. Sir mnemonics method में क्या होता है कि जैसे बहुत लंबे लिस्ट होते हैं या कलर्स के नाम होते हैं या पीरियोडिक टेबल जैसे हमको याद नहीं होते फॉर्मूले, so we can use it. जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल डिफरेंट कलर्स है, black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, red, grey and white. अगर मुझे ये बाय हार्ट करना है तो it is not that very easy. तो हम क्या करेंगे, निमोनिक्स बनाएंगे। यहाँ पे देखिए क्या बनाया है हमने, B B Roy of Great Britain has a very good wife. If you underline that B black, B B black brown, R O Y, you can have different colours like this, ठीक है। तो ये हो गया निमोनिक्स, इजी हो गया याद करने के लिए, आप आराम से कलर्स वगैरह सब लिख सकते हो, राइट। सो ये भी एक मेथड है जो बहुत इफेक्टिव है, राइट स्टूडेंट्स। तो इस तरह से हम लोग जो है चीज़ों को पढ़ाई करेंगे। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो है कि आप जहाँ पे पढ़ते हो आप उसी प्लेस में डेली स्टडी करो। आप प्लेस बार-बार चेंज मत करो। बहुत बच्चों को मैंने देखा है जो वॉक करते हुए पढ़ाई करते हैं, ठीक है, चलते हुए पढ़ते हैं या ट्रेन में बुक ओपन करके बैठते हैं, विच इज़ नॉट करेक्ट. उसमें आप कंसंट्रेट नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप फ्रेंड्स के घर पे जाके पढ़ोगे, अगेन प्लेस चेंज हो गया, आपको याद नहीं होगा, ठीक है। अपना लिखा हुआ, अपना हैंड राइटिंग से आप पढ़ोगे, हमेशा जल्दी याद होगा। तो याद रखिए कि आपको एक ही प्लेस में डेली उसी प्लेस में पढ़ना है, चाहे वो प्लेस छोटा हो या बड़ा हो, what ever it is, but आप वहाँ पे पढ़ेंगे आपको डेफिनेटली हर चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, ये जो है ट्रिक्स है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो आपको फॉलो करना चाहिए। अगर आप डेली रूटीन में यूज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत फ़ायदा होगा। That means study smarter not harder. आप ये चीज़ फॉलो करेंगे तो आपका स्टडी बहुत स्मार्टली होगा और जल्दी होगा। Okay, so wish you all the best students, thank you.